अंडे भी होता है, वेज भी खा लेते हैं, हर चीजें। तो जो वेज खा रहा है, वेज खा रहा है, वेज खा रहा है,
वेज वेज W A G E veg.
Saving से दस हजार की सेविंग था, उससे ठेला लिया और उतर गए रोड पे।
बड़ा पाव वाली। जितनी नौटंकी अनिल कपूर इस शो में कर रहे हैं ना, अगर उसकी 10% नौटंकी भी सोनम कपूर स्क्रीन पे कर देती तो आज बॉलीवुड में सोनम कपूर एक एक्ट्रेस का नाम होता, बॉलीवुड के एक गुप्त रोग का नहीं।
जो काम हमें करना है वो करना है। करना है। अपने से ज्यादा बहस तो होती नहीं। अब ये जो बहस कर रहे हैं ना, ये आपस में दुश्मन बन रहे हैं।
ओ प्रोफेसर पॉलीगैमी, थांबा थांबा, चोदलिया जियो पॉलिटिक्स बना ली ऊत बिलाऊ वर्सेस बगुले वॉर स्ट्रेटजी। अबे कटोरा कट मोंटी, ये क्लास मॉनिटर बाद में बनियो, पहले ये बता कि ओनली फैंस कब आ रहा है।
यहाँ पर बैठने के लिए लड़ाई होगी, <laughs> उठने के लिए होगी, खाने के लिए होगी, टास्क के लिए होगी।
और कोई बड़ी बात नहीं है कि तू अपनी दो बीवियों से भी लड़ पड़े और बोले मुझे नहीं पता, मैं बोर हो गया, मुझे नई गेम खेलनी है, मुझे नया फ्लेवर चाहिए यार हुक्के का, अब मैं आ ही गया हूं बिग बॉस में तो मुश्किल से मुश्किल मुश्किल से मुश्किल तीन रोके दो मंगनी और एक गोद भराई तो करके जाऊंगा ही जाऊंगा।
मुश्किल से मुश्किल मुश्किल से मुश्किल।
दिल वैसे भी इतना बड़ा करना चाहिए कि सब आ जाए।
अरे धीरे बोल मिस कश्मीरी गेट इंटरनेशनल, तू यहाँ बोले कि दिल बड़ा कर लो, वहां तेरे मोन्टू मस्तराम को सुनाई देगा बिस्तर बड़ा कर लो। ऐसी खतरनाक बात है उस भीगे छुआरे के सामने मत किया कर, नहीं तो पता चला कि बिग बॉस के घर से जाता जाता भी दो बीवियों की होम डिलीवरी का ऑर्डर दे जाएगा, कब थ्री सम से गैंग बैंग होने लग जाएगा पता भी नहीं चलेगा, और फिर तुम्हें ही बोलेगा तुमने बोला था दिल बड़ा कर लो। देख रहे हो, देख रहे हो कैसे सावन के मौसम में काम वासना में लिप्त ये दरियाई घोड़ा मादाओं को घूर घूर कर उनको अपनी तरफ रिझाने की कोशिश कर रहा है।
आप कहाँ से हैं रणवीर?
मैं बम्बई से ही हूँ, मैं एक्टर हूँ।
ओके, तो फिर तो कैमरेज की आदत होगी तुम्हें।
हाँ, कैमरेज की, हाँ कैमरेज की दिक्कत नहीं है।
लाहौल विला कुव्वत, अल्लाह ताला कहर बरपाए तुझ पे, जापानी जमाल गोटे की बोतल, तेरे को यह नहीं पता ranvir shorey कौन है और क्या करता है।
कहती है जिराफ भाई, जिराफ भाई आपने मेरा छोटा बच्चा बंदर देखा? जिराफ कहता है पहले चुम्मा दे फिर बताऊंगा। वो उसको चुम्मा दे देती है। जिराफ कहता है सीधे सीधा मैंने बता रहा किसी और से पूछ। शेर कहता है कि चुम्मा दे फिर बताऊंगा। फिर शेर ना ऐसे जानवर का नाम लेता जिसको पता होता है। मेरे से पूछो कौन जानवर था, पूछो पूछो कौन, कौन?
पूछो कौन जानवर?
पहले चुम्मा दे। <laughs>
हंसो भाई, एलविश भाई की पेंटी ने जोक मारा है, लॉफिंग इन 3 2 1 गाइस। <laughs> अबे मिस्टर छोटा छतरी, तू मत मारा कर यार जोक।
अभी तक की जर्नी थी काफी झकास, लेकिन अब होगा कुछ खास।
अब होगा कुछ खास। अरे अनिल जी कुछ खास नहीं, कुछ खटास है ये। ये पागल पशु पक्षी नसबंदी संस्थान सैफुद्दीन भाई पिछले 12-15 साल से चला रहे थे। अब आपको ये चीज पता नहीं है, लेकिन ये शीघ्र पतन की बीमारी वो आपको सौंप गए हैं, ज्यादा खुश मत हो। हाय गाइस, मैं हूं शांतनु और हर साल की तरह ये सुंडी का बुखार, ये नाभि का दर्द और भिंडी से लट बना देने वाली नेपाली जिनसिंग की पुड़िया जैसा शो वाहियाती की स्कूटी पर सवार चुतियापे का हॉर्न बजाता हुआ एक बार फिर से आ गया है। बिग बॉस एक ऐसा शो है जो पिछले 17 साल से टेलीविजन के माध्यम से हिंदुस्तान की आवाम को इंसान से चिंपांजी बनाने की मुहिम में तो जुटा ही हुआ था, लेकिन अब स्वयं लक्ष्मी पुत्र मुकेश अंबानी के आशीर्वाद से यह शो हिंदुस्तान के छठे हुए फुकरे, नालायक और गलीच इन्फ्लुएंसर्स की झोली भी भर रहा है।
Thank you so much.
मेरी दो दो बीवी हैं, ऑफकोर्स मेरे खर्चे ज़्यादा होते हैं।
बिग बॉस जैसे पारिवारिक शो का bigg boss OTT season 3 इतना ज्यादा पारिवारिक है कि बॉलीवुड के सबसे बड़े पारिवारिक आइकॉन यानी कि reverse ageing virgin Dracula, automobile engineering में वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट की डिग्री हासिल करे हुए सैफुद्दीन अली भाई खान ने भी इस शो को होस्ट करने से हाथ खड़े कर दिए और बोला,
अब मैं कभी नौकरी नहीं करूंगा, पूरी दुनिया रंडी खाना बन चुकी है।
तो बस आज इन्हीं लाल पहाड़ी की काली हवेली में रहने वाले चिरकुंडे लुल्ली पिशाचों का उतारेंगे हम इन्फ्लुएंसर होने का वहम ऑनेस्टली सेइंग में। So very obviously and unsurprisingly इस बार CSVY यानी कि छपरी संरक्षण और विकास योजना के तहत बिग बॉस में आपको देखने को मिलेंगे सिंगल हैंडेडली इंडियन यूथ को बर्बादी के रास्ता दिखाते, अपने आप को बदमाश समझते, चोरी की बाइकों की नकली आरसी बनाने वाले यूथ आइकॉन।
ये है lovekesh kataria, करप्ट यूवा।
सर जो प्यार करने वाले मतलब उनको एक वर्ड दे रखा है, एलविश आर्मी।
अबे आवाज तेरी एलविश जैसी, हरकतें तेरी एलविश जैसी, आर्मी भी एलविश की, तू साले फ्रेंचिया भी एलविश की पहनता है क्या? देखने को मिलेंगी Golden Globe award and Emmy award winning web show vada pav बनाओ झाट भर, ड्रामे चोदू रात भर की लीड कलेशी यानी कि चंडालिका दीक्षित।
दिल्ली में छोले भटूरे को खत्म करके एक वड़ा पाव को पहचान दिया कि भाई वड़ा पाव जान है, भाई तो जान है।
और देखने को मिलेंगे इंडियन सोशल मीडिया के ऑफिशियल कामदेव, जवानी के शिकारी, श्री श्री घोड़ी बन घोड़ी, बॉर्डर लाइन क्रिमिनल चुसेडू अरमान मलिक अपनी दो मंदबुद्धि बकरियों के साथ।
हमारे पति की दो दो बीवियां हैं। ऑफ कोर्स हम उनकी बातों में उलझ जाते हैं।
ये शक्ल देखो, मैं तुम्हारे को बता रहा हूं, ये आदमी एक दिन नेपाल बॉर्डर पे साइकिल के टायर में चरस की भभूत भर के तस्करी करता नारकोटिक्स डिपार्टमेंट के हत्थे चढ़ेगा। कहते हैं इंसान को तीन पाप माफ होते हैं, तो ये बात अनिल जी ने काफी सीरियसली ले ली। पहला पाप सोनम कपूर, दूसरा पाप रेस थ्री, लास्ट पाप का घड़ा फोड़ दिया बिग बॉस होस्ट करके।
इस सीजन के नए और खास होस्ट अनिल कपूर।
अब रिकॉर्ड हो या स्टीरियोटाइप, जब और जहां टूटता है वहां एक ही तो होता है।
अरे चिचा, इस शरापित हवेली की चौकीदारी करना कोई खुशी की बात नहीं है, क्योंकि रिकॉर्ड और स्टीरियोटाइप के साथ साथ इस हवेली में रहने वाले गुबरैलों ने सैफुद्दीन अली भाई खान का मानसिक संतुलन भी तोड़ दिया था। अगर मेरे पे विश्वास नहीं होता तो खुद देख लो सेट पे कैसे तमिल में मलयालम बोलते थे। अनिल जी, मैं तो आपको अभी भी कह रहा हूं कि पहली फुर्सत में टट्टी कब्जी की सिक लीव लगाकर निकल जाओ इस ग्रामीण शौचालय तक, नहीं तो ग्रैंड फिनाले तक पहुंचते पहुंचते कुछ ऐसा हाल हो जाएगा आपका।
बदन तेरा चिकना चिकना चिकना।
अब देखते हैं अंदर हमारी कैसी बनती है, कैसा होता है।
बिल्कुल भाई देख लेंगे, एकदम देख लेंगे क्या मैटर होता है अंदर।
देख लेंगे क्या मैटर होता है। अबे सत्तर परसेंट ऑफ एलविश यादव, जब तूने तन मन धन से एलविश को अपना ही लिया है तो एक काम और कर, उसके थोपड़े की फोटोकॉपी करा के अपने थोपड़े पे चिपका ले, क्योंकि भाई तेरा सपना है एलविश बनना, बिग बॉस जीतना नहीं।
भैया आप क्या करते हो?
मैं एक्टर हूँ।
क्या किया है अभी तक?
ओ बी ग्रेड तमिल फिल्मों की सी ग्रेड सुष्मिता सेन, तुझे ये नहीं पता ना कि रणवीर शोरी जैसा वेटरन एक्टर कौन है, तभी तेरा सिलेक्शन बिग बॉस में हुआ है।
लोग को लगता है कि यार इतने कूल कपड़े पहनता है, बहुत ही कूल गाय होगा, ना इंग्लिश टॉकिंग गाय होगा।
हाँ बेटा, अपनी तारीफ अपने मुंह से ही कर ले। धारावी के अल्लू अर्जुन बताता तो हर्ष गुजराल भी अपने आप को फनी है और कहता तो अर्जुन कपूर भी है कि मलाइका अरोड़ा उससे प्यार करती है, तो क्या हम ये सारे झूठ मान ले?
मैं बिल्कुल वैसा नहीं हूँ, मैं प्रॉपर बम्बई शहर का लड़का हूँ।
अरे यही तो किस्मत फूट गई बंबई की। किसी जमाने में वीर छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमि हुआ करती थी और आज ये नच बलिए छाप लौंडों के बकचोदी के चक्कर में बदनाम है।
मैं तो भाईचारे को गैर लेके चलता हूँ, तो जितने भी अपने भाई आएंगे जो ऐसे चलेंगे तो उनके साथ ऐसे चलेंगे, जो फालतू बोलेगा हाथ खोल दूंगा फिर।
मैं लॉयल्टी में बहुत बिलीव करता हूँ, भाईचारे में बहुत बिलीव करता हूँ।
हाँ आ गए मेरे करण अर्जुन, हो गई दिल चाहता है खत्म। अभी ये दोनों प्रधानमंत्री भाईचारा बीमा योजना पे ज्ञान चोद रहे हैं ना, कुछ हफ्तों के बाद अंदर जाके ये एक दूसरे से ये बोलेंगे, तूने मेरा अंडा खाया ना, तूने मेरा अंडा खाया ना, अब तू देख मैं तेरी बंदी की फ्रेंच किस कैसे लेता हूँ। टॉयलेट की सीट पे मुट्ठी तूने मारी है ना, मुट्ठी तूने मारी है ना, टॉयलेट की सीट पे मैं लेटरिन करने गया था, मेरी झांगों पे जम गई सारी दही। मेरे एलोवेरा और जोजोबा ऑयल वाले शैम्पू से झांटे धोली इस आदमी ने अपनी, अभी तक बोतल के ऊपर बाल चिपके हुए हैं। बिग बॉस देख के अपने बाल खींचने का मन करता है ना, इसीलिए वो छोड़ो, ऑनेस्टली सेइंग पॉडकास्ट देखो। इस हफ्ते मैं बैठा with the very talented actor Saqib Ayub. Teaser देखो और ऑनेस्टली सेइंग पॉडकास्ट को जाके लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करो।
चौबीस घंटे का एक डिल्यूजन रहा है कि भाई यूएफओ देख लिया, जिंदगी सफल हो गई है।
<laughs>
जितने ज्यादा जनता होगी उतने ज्यादा चूतिए होंगे। पिछले दस साल या पांच साल में इतनी सारी सरकारी स्कूलें बंद हुई हैं, आपका क्या ख्याल है उसके बारे में? कोई नहीं, कोई नहीं भाई, कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, बस बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, सब बढ़िया चल रहा है।
And we gotta do it something like this, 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 this.
मैंने इन लोगों से ये दो गुड लुकिंग बॉयज जो यहाँ बैठे हैं,
ये गुड लुकिंग, अगर lovekesh kataria गुड लुकिंग है ना तो दीपक चौरसिया भी अद्धा पौवा टिकाकर रिपोर्टिंग नहीं करता और वड़ा पाव वाली जल्द से जल्द अपने पति को डिवोर्स नहीं देगी।
क्या समझाऊं सर, आप बताएं।
समझाइए ना 2024 के जनरल इलेक्शन के बारे में, इन्फ्लुएंस करिए इलेक्शन में क्या हुआ।
इन्फ्लुएंस में आ, आ, आ,
आ, आ, आ, ना जानू मैं आंड का, ना जानू मैं गांड का, पर ठेकेदार बनू मैं पूरे ब्रह्मांड का। कटारिया के हिसाब से इलेक्शन का विनर है एलविश, देश का प्रधानमंत्री भी है एलविश, देश का गृह मंत्री भी एलविश और साला ऑपोजिशन का लीडर भी एलविश ही है। एक बेसिक सा जनरल नॉलेज का क्वेश्चन पूछ लिया, टट्टे ठंडे और माथे पे पसीना वेंच। कोई बात पूछ लो इससे, कोई सवाल कर लो इससे, इस देव दर्शन अगरबत्ती के सुपर मॉडल के पास सिर्फ एक ही आंसर है, भाईचारा, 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 भाईचारा।
हम भाईचारे में थोड़ा बिलीव रखते हैं।
और मेरे से ये दस रुपए के स्टैम्प पेपर पे लिखवा के दस्तखत करवा लो कि इसको और इसके पूरे के पूरे भाईचारे को, जिसका ये अंडकोश सहलाता रहता है, इनको मिलके भी ये नहीं पता होगा कि राज्यसभा और लोकसभा में डिफरेंस क्या है और देश का राष्ट्रपति कौन है।
ऐसे जो हमारे फॉलोअर्स, हमारे चाहने वाले, हमारे शुभचिंतक हैं।
अबे मिस्टर छेना मुर्गी, वो तेरे शुभचिंतक नहीं है, वो बारह पंद्रह साल के भटके हुए लौंडे हैं जिनको लगा देखो भाई zero knowledge, zero personality, zero speaking skill, zero mental aptitude होते हुए भी कटारिया भाई देश के सबसे बड़े ओटीटी पे मुंह से हग रहे हैं। तो मम्मी हम क्या करेंगे पढ़ के, हम तो कटारिया भाई की आर्मी ज्वाइन करेंगे, लेट्स गो।
कितना कितना गहरा है वो?
अरे भाई चिंता ना करे तू, तेरी अनपढ़ता से कम गहरा है यू, इसमें डूब गया मरणता पहले बंदा तेरी बातें सुन के मर जा।
लड़कों को सबसे पहले भाई बनाती हूँ, फ्रेंड जोन तो बाद में होता है, पहले वो लोग ब्रो जोन हो जाते हैं।
प्रोजोन हो जाते हैं। अच्छा मिस रिकीशी, शक्ल है तुम्हारी राशन कार्ड जैसी, पर एटीट्यूड है तुम्हारा अमेरिकन ग्रीन कार्ड जैसा। सब कुछ छोड़ो, मेरे को ये बताओ ये बंगाल पुलिस की जिप्सी पे कहाँ के लौंडे मरे जा रहे हैं?
अगर मैं आपके लिए स्टैंड लेने आ रही हूँ और आप ही मुझे फिंगर कर रहे हो, मुझे फिंगर कर रहे हो,
क्या कर रहे हो? एक मिनट दोबारा से बोलना, क्या कर रहे हो?
मुझे फिंगर कर रहे हो,
क्या मुझे ये सब कुछ सुनाई दे रहा है या तुम सबको भी दे रहा है? क्या कर रहे हो?
मुझे फिंगर कर रहे हो।
यही यही होता है जब इंटरव्यू से 12 घंटे पहले यूट्यूब से हिंदी में इंग्लिश कैसे बोले वाली वीडियो 1.5 की स्पीड पे देख लो तो। इसको लगा उंगली करते हुए कोई इंग्लिश में बोलते होंगे फिंगरिंग। <laughs> फिंगरिंग करते।
टेस्ट अच्छा लगता था, रिपीट आते थे।
अरे मायावी राक्षसी पूतना, वो तेरे वड़ा पाव के टेस्ट के चक्कर में रिपीट नहीं करते थे। आधे उनमें से रिपीट इसलिए करते थे क्योंकि तेरे पे वीडियो बना के उनको व्यूज मिल रहे थे, और आधे लीचड़ आदमी इसलिए रिपीट कर रहे थे क्योंकि भाई वो देख रहे थे कि वड़ा पाव बनाने वाली पहली बार इतनी गोरी लड़की देखी है। या आज तक इस वहम में है कि इसका वड़ा पाव बहुत जबरदस्त टेस्टी था और इसने छोले भटूरों को दिल्ली में बीट कर दिया।
दिल्ली में छोले भटूरों को खत्म करके एक वड़ा पाव को पहचान दिया कि भाई वड़ा पाव जान है भाई, तो जान है।
मेरे हिसाब से पुलोमी को ना इसको ऊपर बैठ के इसको पिचका देना चाहिए शो में।
मदर फादर नहीं थे, मेरा बेटा बहुत छोटा था, इनके अलावा कोई था नहीं।
इस बाबा तू झुक में लगाऊं ने पायल के सोशल और फाइनेंशियली डिपेंडेंट होने का फायदा उठाया और घर में दूसरी बीवी ले आया जो उसी की बेस्ट फ्रेंड थी, और पायल कुछ नहीं कर पाई। उसको पता था इसके पास पैसा है, ना पायल के पास पैसा था ना कोई घर बार था, she had to stay. इस एक्सट्रीमली डिसफंक्शनल फैमिली के मिलियंस में फॉलोअर्स तो हैं ही, लेकिन इसको प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है देश का one of the biggest and most watched show में कि यहां पे आके सॉब स्टोरी बताओ अपनी। और ये आदमी लिटरली एक मैरिज एक्ट में लूप होल, लीगल लूप होल को एक्सप्लॉइट करके बॉर्डर लाइन क्राइम कर रहा है यहाँ पे। And the funniest thing is, ये जहां पे भी कहानी सुनाते हैं ना अपने परिवार की, ये तीन लोग कैसे आए एक साथ, ये वहां पे अपना रोना शुरू कर देता है कि भाई मैं, मेरे को घर छोड़ के जाना पड़ गया, मेरे पे बहुत बुरी बीती।
मतलब कहते हैं ना कि रोड पे जब हम गाड़ी चलाते हैं और एक्सीडेंट हो जाता है और इंसान बच जाता है, वो मैं हूँ।
अबे मस्त राम, तेरे को अच्छी तरह पता है तू क्या कर रहा है, और तेरे को अभी भी अच्छी तरह पता है कि तू कैसे अपनी दोनों बीवियों को मोनेटाइज कर रहा है। And at the same time it feels very sad and it actually breaks my heart to see कि रणवीर शोरी साहब को कैसे ट्रीट करा जा रहा है शो के अंदर। Now this is a fact कि उनको पता था what he is signing up for, अंदर बदतमीजी ही होती है, बदतमीजी का ही ये वाला शो है, लेकिन वो चीज गलत है जहां पे कुछ लोग जैसे ये चिरकुंडी वड़ा पाव वाली ऐसे दिखाते हैं कि ये इतने बड़े इन्फ्लुएंसर हैं, ये जाके रणवीर शोरी से ये पूछ रहे हैं कि भैया तुम क्या करते हो। मुझे हंड्रेड एंड वन परसेंट पता है इन लोगों ने इनकी पिक्चर आज नहीं तो कल देखी होगी, but they want to act and throw around their weight. Bigg Boss जो दसियों साल पहले एक fun light hearted family oriented show की तरह शुरू हुआ था, रियलिटी शो की तरह शुरू हुआ था, आज वो एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन गया है जहां पे साजिद खान जैसे लोग और अरमान मलिक जैसे बॉर्डर लाइन क्रिमिनल्स की इमेज को व्हाइट वॉश करा जाता है। रणवीर शोरी साहब के साथ इस शो के अंदर जो हो रहा है, मोर इंपॉर्टेंट दैन दैट, उनके करियर के साथ जो दुखद घटनाएं घटी हैं पिछले दस सालों में और पर्सनल लाइफ में भी, that warrants a separate video. तो ऑनेस्टली सेइंग ओपिनियंस अगर रणवीर शोरी की लाइफ पे चाहिए हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, वो मिल जाएगा। पर भैया क्या कर सकते हैं, सत्रह साल से तो यह गधा गाड़ी चल रही है, आगे भी चलती रहेगी। तो मैंने तुम्हारे को बता दिया है कि भैया अगली गली में पागल कुत्ते हैं, वहां जाके उनसे कटवाना मत। अगर तुम्हें कटवाना है, वैसे तो बहुत सारे लोगों को मजा आएगा क्योंकि गिल्टी प्लेजर है ये एक शो, तो भैया जाओ कटवाओ, मुझे क्या है। मैं मिलता हूं तुम्हारे से अगली वीडियो में, तब तक के लिए कैसी लगी है वीडियो, ऑनेस्टली सेइंग पॉडकास्ट को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर लेना। तब तक के लिए मामा मिया लजानिया पप्पी, बाय बाय।